नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Deepak। Welcome to all of you guys. आज मैं आपको DSSSB से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी देने वाला। I am going to share the complete information with all of you regarding DSSSB, right. और दोस्तों मेरे हिसाब से ये एक ऐसा एग्ज़ाम है जो बहुत मोस्ट अवेटेड एग्ज़ाम है केवीएस के बाद। केवीएस में लास्ट टाइम जिन लोगों ने भी क्वालिफाई करा, अब सबको प्लेसमेंट मिल चुकी है, अपनी अपनी जगह वो सब सेटल हो चुके हैं। अब जो अगला चांस है, जिसको DSSSB को इंग्लिश में बोलते हैं प्लम पोस्टिंग, यानी टीचिंग का हेवन, मतलब सबसे बेस्ट जॉब जो टीचिंग में मानी जाती है, that is DSSSB। आप हिंदुस्तान के हार्ट में बैठते हो, दिल्ली में जॉब करते हो DSSSB में, तो अगर मैं बोलूँ तो बहुत ही प्रॉमिसिंग जॉब है एंड काफ़ी टाइम से आई नहीं है, तो ये माना जा रहा है कि अब इसकी बहुत ही जल्दी, ठीक है ना, वैकेंसी आने वाली है। पहले मैं आपको थोड़ा सा इसका syllabus और वो सब बता दूं, फिर उसके बाद मैं वैकेंसी को लेकर भी जल्दी ही बात करता हूं। तो देखिए, सबसे पहले PRT का एग्ज़ाम अगर मैं बात करूं तो PRT के एग्ज़ाम के लिए, अच्छा मैं एलिजिबिलिटी और वो सब अलग बना दूंगा, अभी सिर्फ मैं syllabus डिस्कस करके और मैं लास्ट टाइम का कट ऑफ बताता हूं क्या रहा था, और उसके बाद हम कब ये एग्ज़ाम आ सकता है उसकी बातें करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर ये एग्ज़ाम जो है मतलब आपके पास छः पार्ट में बटा होता है। सबसे पहले आप देखेंगे तो जनरल अवेयरनेस, मैं ये भी बता सकता हूं कि इसमें आपके कितने मार्क्स लगभग लगभग आने चाहिए। तो देखिए जनरल अवेयरनेस 20 नंबर का आता है। ये माना जाता है कि अगर आपके इसमें 8 से 10 नंबर आ जाते हैं तो एक बहुत अच्छा स्कोर आप लेकर आए हैं, ठीक है। अगर आप इसमें 8 से 10 नंबर ले आते हैं तो इसका मतलब आप एक बहुत अच्छा स्कोर लेकर आए हैं, ठीक। अब अगर मैं बोलूँ रीजनिंग, रीजनिंग में हमेशा से उम्मीद की जाती है कि आप 16 से 18 नंबर लेकर आए, ठीक है ना। रीजनिंग में हमेशा से उम्मीद की जाती है कि आप 16 से 18, मैं इतनी उम्मीद क्यों कर रहा हूं, क्योंकि जब मैं आपको मेरिट बताऊंगा तो आपको लगेगा कि वाकई में इतने नंबर आएंगे तभी हम मेरिट में आ सकते हैं, क्योंकि मेरिट बहुत हाई जाती है दोस्तों DSSSB में, और बहुत ही प्रॉमिसिंग एग्जाम है और बहुत ज़्यादा लोग इसमें अपीयर होते हैं। तो अब देखिए अरिथमेटिकल में, अब इसमें भी मैं उम्मीद करता हूं कि 14 से 16 नंबर, 14 से 15 नंबर आपके आने चाहिए, है ना। 14 से 15 नंबर आपके लगभग लगभग मेरे को लगता है इसके अंदर आपके आने चाहिए, ठीक। और अगर मैं बोलूं इंग्लिश लैंग्वेज में आज के टाइम में माना जा रहा है, क्योंकि एक पैसेज आ जाता है, 7-8 वर्ड वोकेबलरी आ जाती है, एक दो एरर आ जाती है, एक दो पी क्यू आर एस आ जाते हैं, ठीक है, बाकी आपका एक दो फिल इन द ब्लैंक्स आ जाते हैं। तो इसमें भी उम्मीद की जा रही है कि 16 से 17 नंबर आप ला सकते हैं। और ये मैं बहुत जेन्युइन नंबर बोल रहा हूं, बढ़ा चढ़ाकर बिल्कुल नहीं बोल रहा। इस लेवल की तैयारी के बाद ही हम एक अच्छा काम कर पाएंगे। और बाकी जो बात आती है हिंदी लैंग्वेज में, वो माना जाता है कि 17 से 18 नंबर जो है वो आपके माने जा सकते। तो यहां पर मैं मान लेता हूं मेरे 2 नंबर कम हुए, यहां 2 कम हुए, यहां 5 कम हुए, यहाँ लगभग मैं मान लेता हूँ चार तीन कम हुए, ठीक, और यहाँ पर मेरे दस कम हो गए, दस तीन तेरह और पाँच अट्ठारह, दो बीस, और अगर मैं बात करूँ तो ये बाईस। तो एक चीज आप मान के चल लीजिए, जर्नल पेपर में आज के टाइम में सौ में से मैं मान के चल रहा हूं कम से कम पैंसठ से सत्तर नंबर आपको लाने पड़ते हैं, है ना। ये मान के चल लीजिए सत्तर से पिचहत्तर नंबर आपको लाने पड़ते हैं आज के टाइम में जर्नल में, तब जाके क्वालिफाइंग की तो बात ही नहीं है। कई बार लोग पूछते हैं सर चालीस क्वालिफाइंग है, पैंतीस, मैं कह रहा हूं क्वालिफाइंग तो पूछो ही मत, क्योंकि अगर आपके जर्नल में, है ना, कम से कम अगर मैं बोलूं कितने नंबर नहीं आ रहे हैं, अगर जर्नल में सत्तर नंबर नहीं आ रहे, पिचहत्तर नंबर, तो आप कंपीट ही नहीं कर पाएंगे ढंग से, ठीक है ना। तो सत्तर पिचहत्तर नंबर जर्नल में माना जा रहा है। हंड्रेड नंबर का आपका सब्जेक्ट आता है, जिसके अंदर ये अगर पैडागॉजी की मैं बात करूं, सीडीपी की, वो आते हैं, है ना, हंड्रेड नंबर पैडागॉजी में। और ये माना जा रहा है कि इसके अंदर पिचहत्तर से अस्सी नंबर आपको कम से कम जो है वो लाने पड़ते हैं, ठीक है। तो पिचहत्तर से अस्सी नंबर कम से कम आपको ये लाने पड़ते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अब अगर ये स्कोर नंबर आप लेकर आते हैं, ठीक, तब जाके आप वो एक सौ पचास का जादुई आंकड़ा पार कर रहे हैं, ठीक है, एक सौ पचास का वो जादुई आंकड़ा पार कर रहे हैं जो कि आपको मेरिट की तरफ ले जाता है, ठीक है, जो आपको मेरिट की तरफ ले जाता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। तो DSSSB PRT में आपके पांच सेक्शन हो गए, जिसमें अवेयरनेस हो गया, ठीक है, मैथमेटिक्स, रीजनिंग हो गया, हिंदी, इंग्लिश हो गया। मैंने आपको एक एवरेज भी बताया कितना लाना है आपको, ठीक। और बाकी आपका पैडागॉजी के अंदर भी सत्तर, पिचहत्तर, अस्सी नंबर आने चाहिए। अब ये क्यों आने चाहिए अभी थोड़ी देर में मेरिट में मैं आपको दिखाने वाला हूं। और देखिए यही सेम चीज रहती है आपकी किसकी, ये टीजीटी का है, ठीक है। टीजीटी के अंदर भी आपका वही रहता है जनरल अवेयरनेस, ठीक है, और आपका इसमें वही इंटेलिजेंस वाला रहता है। अभी मैं टीजीटी की कट ऑफ नहीं लेके आया, वो मैं अलग से बनाऊंगा, नहीं तो सारा हौच पौच एक साथ हो जाता, ठीक। तो मैं अभी पीआरटी की मैं आपको सिलेबस बता देता हूं। इसके अंदर भी वही पांच रहते हैं और सौ नंबर का आपका सब्जेक्ट कंसर्न रहता है। जैसे मानिए आप इंग्लिश में टीजीटी दे रहे हैं तो इंग्लिश रहेगा, हिंदी टीजीटी दे रहे हैं तो हिंदी रहेगा, है ना, तो वो आपका ओवरऑल रहता है। दो सौ नंबर का ये भी पेपर रहता है इसके अंदर, तो ये ध्यान रखिएगा। पीजीटी के अंदर जो ये चीज है, पांच सेक्शन तो वही रहेगा हमारा, ये पीजीटी का है आपका, ठीक है, पीजीटी का है, और पांच सेक्शन तो वही रहेंगे हमारे जो हमारे रहते हैं, ठीक है, हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथमेटिक्स और जनरल अवेयरनेस। इसमें जो सब्जेक्ट कंसर्न होता है वो हमारा दो सौ नंबर का हो जाता है। इसके अंदर जो हमारा सब्जेक्ट कंसर्न होता है वो आपका दो सौ नंबर का हो जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो यानी ये तीन सौ नंबर का पूरा आपका पेपर बन जाता है। अब अगर मैं आपको पीआरटी की मेरिट की बात करूं तो पीआरटी की मेरिट एक बार आप देख लीजिए जो लास्ट टाइम की रही, ठीक है ना। अगर आप यूआर कैटेगरी से हैं तो देखिए यूआर कैटेगरी में 159.75। तो आप समझ रहे हैं, मैं तो 150 ही आपको ओवरऑल बता रहा था, बट 159.75 अगर आप जनरल कैटेगरी के हो, ईडब्ल्यूएस में 153.43 है ना, ओबीसी में 159.62, यानी कोई फर्क ही नहीं है। एससी के अंदर 149.41 और अगर एसटी की बात करूं वो आपको काफी कम नजर आएगी 120.68। पीएच अगर मैं बोलूं ओएच विजुअल वो सब आप फिर पीएच कैटेगरी के अंदर भी अलग-अलग देख सकते हैं। तो आपको एक क्लियर कट पता लग रहा है इस मेरिट को देखकर कि आप 200 में से 160 नंबर लाकर सिक्योर हो रहे हैं आप जनरल कैटेगरी में, और बाकी में भी बहुत ज़्यादा फर्क नज़र नहीं आ रहा, ठीक है, अगर मैं सिर्फ इसमें एसटी कैटेगरी को छोड़ दूं तो। तो यानी बड़ा कंपेटिटिव एग्जाम है दोस्तों, और बहुत ही मेरे को लेकिन लगता है कि बहुत प्रॉमिसिंग जॉब, बहुत शानदार जॉब है और बहुत लोगों की लगती भी है। जैसे मैं केवीएस में हमेशा बात करता हूँ, मेहनत करोगे यार 100% आपकी जॉब लगेगी। तो ये जो है आप एक प्रॉमिसिंग एग्जाम है, इसकी तैयारी बिल्कुल करिए। मैं बहुत जल्दी इसकी क्लासेस शुरू करने वाला हूँ, आप मेरे साथ भी यूट्यूब पर जुड़ सकते हैं, पेड बैचेस में जुड़ सकते हैं, है ना। तो मैं इसकी क्लासेस भी बहुत जल्दी शुरू करने वाला हूँ और मेरा टारगेट रहेगा 20 में से 18 नंबर। इस लेवल पे हम तैयारी कर लेंगे कि हमारा एक भी वोकैब मिस ना हो, एक भी चीज हमारी तरफ से मिस ना हो, राइट। अब बात आती है जॉब वैकेंसी कब आ सकती है, है ना। अब सीधी सी बात है, जॉब वैकेंसी कब आ सकती है, तो मेरा देखिए मानना यह है कि सबसे ज्यादा जो प्रेशर इस टाइम गवर्नमेंट पे है वो है DSSSB पे, क्योंकि काफी टाइम से भर्ती नहीं आई है। और अगर मैं बोलूँ तो स्कूलों ने और जो भी संस्था है उसने अपना डेटा भेज दिया है DSSSB पे, बस वहां से नोटिफिकेशंस जारी किया जाना है। तो मुझे उम्मीद लग रही है कि फरवरी तक कुछ एक प्रॉमिसिंग हमें नजर आएगा और आपके पास 2-3 महीने फरवरी मार्च में मुझे लगता है कुछ आपका प्रॉमिसिंग, एक, एक बहुत बड़ा रीजन है उसका, वो है इलेक्शन, ठीक है ना। तो आप ये भी मान के चलिए election is in the offing, तो फरवरी मार्च तक कुछ एक अच्छा हमें उम्मीद लग रही है, तो आप लग जाइए, है ना। ईएमआरएस खत्म हो चुका है, बिहार खत्म हो चुका है, सब चीज़ अब रह गई है। अब, अब बिहार स्टेट की तैयारी हो रही है या तो या DSSSB, और एक प्रॉमिसिंग एग्जाम है यूपी tgt पीजीटी। मैं बार-बार अपनी वीडियो में भी मजाक में बोलता हूँ, भाई शादी के कार्ड आने का वेट मत करिए, तैयार होके बैठे रहिए, जिस दिन आएगा बस सीधा पहुंच जाना, है ना, कोई जरूरत नहीं फिर आपकी सीधा आपने शादी अटेंड, क्योंकि तैयार होने में लोगों को बहुत टाइम लग जाता है। तो मेरी रिक्वेस्ट है, तैयार होने वाला टाइम अब है, अभी होकर बैठ जाइए, ठीक। तो यही मेरी तरफ से छोटी सी इंफॉर्मेशन थी और I hope आपको पसंद आई होगी। आप लोग मेरे साथ इंग्लिश के लिए जुड़ सकते हैं। English by Deepak Sir मेरा टेलीग्राम चैनल है जिस पर आपको इंग्लिश रिलेटेड बातें मिलती हैं। English by Deepak Sir, right. ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जिस पर आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, हाँ जी, तो बस आज मेरी तरफ से इतना ही था दोस्तों। शुक्रिया जुड़ने के लिए। थोड़ा सा syllabus मैंने आपको बता दिया। अब देखिए इंग्लिश की अगर मैं डिटेल में जाऊं तो मैं हमेशा से बोलता हूं, मैं डे वन से लिख देता हूं, सारी इंग्लिश आती है आपको, ओवरऑल इंग्लिश आनी चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। Noun, pronoun, adjective, adverb, preposition, conjunction सब आना चाहिए। और वोकैबुलरी कम से कम 20 में से 7 नंबर आ रही है तो उसमें आप बहुत सॉलिड हो। रीडिंग आपकी बहुत अच्छी हो क्योंकि 5 नंबर का एक पैसेज आ रहा है, राइट। तो ये सब बातें जो हैं आप करके चलिएगा, एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं। मैरिट आपको बता रही है कि मैं बढ़कर ही आऊंगी अगली बार, क्योंकि कंपटीशन धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है। तो आप लोग जुड़े रहिए, कनेक्ट रहिए, इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करता रहूंगा। Bye bye everyone, thank you so much.